दोस्तों, हाल ही में चाइना ने 6G technology का जो सैटेलाइट है उसको लॉन्च कर दिया है और ऐसा करने वाला दुनिया का पहला देश बना है जिसने कि 6G technologies को लेकर अपना एक नया एक्सपेरिमेंटल सैटेलाइट लॉन्च कर दिया है। साथ ही साथ में आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे दीपावली के अवसर पर अपने लोकल प्रोडक्ट्स को को प्रमोट करने के लिए हैश टैग लोकल फॉर दिवाली नाम से इस कैंपेन की शुरुआत करी गई है। इसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिसको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जैसे कि आसियान समिट हो गया, और पूरे वीडियो को बड़े ध्यान से देखना। दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करने से पहले आपसे बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग एसएससी स्टेनो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और आप इंग्लिश सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी है, यहाँ पर रानी सिंह मैम के द्वारा इंग्लिश के तीन मॉक टेस्ट करवाए जाएंगे, जो कि 13 नवंबर को, 20 नवंबर को और 26 नवंबर को होंगे। और उसका जो एनालिसिस है, उसके जो आंसर्स हैं वो आपके 14 को डिस्कस किए जाएंगे, 21 को डिस्कशन होगा और 27 को होगा। तो ये जो रीनी रानी सिंह मैम की जो क्लास है इंग्लिश सब्जेक्ट को लेकर, अगर आप इसके लिए एनरोल करना चाहते हैं तो Unacademy ऐप पर आप इसको एनरोल कर सकते हैं और इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन करके इस क्लास को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अटेंड कर सकते हैं। शुरू करते हैं आज के Current Affairs के शानदार क्वेश्चंस के बारे में। देखो, आज का जो पहला प्रश्न बना है वो बना है कि हाल ही में किस मंत्रालय ने hashtag local for Diwali, hashtag local for Diwali अभियान की शुरुआत कर दी है। तो अपने लोकल प्रोडक्ट्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करने के लिए लोकल फॉर दिवाली नाम से ये जो कैंपेन है इसको हाल ही में कपड़ा मंत्रालय के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा शुरू किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं लिखा है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल, जिसके द्वारा इस अभियान को शुरू किया गया है और लिखा है this Diwali is the reason for someone celebration buy Indian handmade products. नीचे लिखा है support hashtag local for Diwali. तो इस लोकल फॉर दिवाली नाम से इस कैंपेन को मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा शुरू किया गया है। इसका एक छोटा सा वीडियो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा।
अरे ना ना, ये कोई ऐड नहीं है। ये घर छोड़ा साड़ी आशा एम्पोरियम की है। मेरे घर से दो गली छोड़कर ही है। ऐसी खूबसूरत और सफाई से की गई कारीगरी आपको पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलेगी।
माँ के लिए गिफ्ट शाखा पोला बैंगल्स गीता बाजार से ज्यादा ऑथेंटिक और कहाँ मिलेगा? यही है बगल में।
इतने सुंदर दिए देखे हैं कहीं? आशीष हैंडीक्राफ्ट्स, जहाँ कारीगर एक एक दिए अपने हाथों से बनाते हैं।
हम्म कोई मनमीत की जलेबियां नहीं खाई तो क्या खाक दिवाली मनाई? हम्म?
Lakshmi stores,
Rahul crafts, Atithi designer stores.
हमारे आसपास के ये व्यापारी
सबसे अच्छे प्रोडक्ट बनाते और रखते हैं।
बस ये लोग अपनी एडवर्टाइजिंग नहीं कर पाते।
लेकिन तो क्या हुआ, हम तो कर सकते हैं।
बिल्कुल जी, लीजिए।
आशा स्टोर की साड़ी हो या खान चाचा वाली शॉल, इस दिवाली करिएगा सिर्फ मेड इन इंडिया वाली खरीदारी। अपनी लोकल खरीदारी के बारे में पोस्ट करें with the hashtag local for Diwali और पहुंचाइए अपने लोकल व्यापारियों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक।
वोकल फॉर लोकल, इसके साथ ही लोकल फॉर दिवाली, इसकी गूंज चारों तरफ अब सुनाई देने लगी।
सो गाइस, आई होप आपको ये जो एडवर्टीजमेंट है ये अच्छी लगी होगी और हम सभी को भी अपने लोकल प्रोडक्ट्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए। इसके अलावा आज का अगला प्रश्न बना है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के प्रधानमंत्री के साथ में सत्रहवें आसियान इंडिया शिखर सम्मेलन की सह अध्यक्षता करी है, को स्पॉन्सरशिप किया है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में जो इसकी सह अध्यक्षता करी है ये वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर के साथ में करी है। तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और वियतनाम के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने मिलकर इस सत्र में आसियान इंडिया शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करी है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं ये रहा आसियान कंट्रीज़ का ये लोगो आपको दिख रहा है और इसकी जो सत्रहवीं बैठक है उसके लिए आप देख सकते हैं PM Modi Vietnam's counterpart to co chair seventieth ASEAN India summit in November बारह बारह नवंबर को इसको आयोजित किया गया है। तो यहाँ पर वियतनाम के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका फ़ोटो आपको दिख रहा होगा। इस तरफ आपको भारत के प्राइम मिनिस्टर का फ़ोटो यहाँ पर दिख रहा होगा। दोस्तों आपने कई बार देखा होगा एग्जाम में जो आसियान कंट्रीज़ हैं उसको लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनको भी इसमें डिस्कस करेंगे। जैसे कि पहले तो आपको ये समझना है कि जो इस बार आसियान भारत शिखर सम्मेलन है वो एक सत्रहवां संस्करण था। तो सत्रहवां जो ये इस शिखर सम्मेलन का संस्करण है इसको 12 नवंबर 2020 को आयोजित किया गया है।
वियतनाम के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम एग्जाम में पूछा जा सकता है, वो हो जाएगा निग्यू येन जुआन। तो निग्यू येन जुआन वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर हैं, जो कि आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा आसियान देश जो हैं उसके बारे में अगर हम लोग जानें तो आसियान का फुल फॉर्म होता है association of southern east Asian nation. अगर एक प्रश्न एग्जाम में सी एच एस एल में आपके पूछा गया था इस बार कि बताइए आसियान देशों में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है, तो इसमें सदस्य देशों की संख्या है दस। आसियान देशों में सदस्य देशों की संख्या है टेन। इसके अलावा अगला प्रश्न है कि आसियान की जो स्थापना है ये कब की गई थी? आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ। आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को बैंकॉक में आसियान देशों की स्थापना करी गई थी। आसियान देशों की पहली बैठक कहाँ पर आयोजित की गई थी? तो इसको बाली, इंडोनेशिया के बाली में इसको आयोजित किया गया था। इसके अलावा एक और प्रश्न पूछा जाता है, आसियान देशों का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है, ये स्थित है जकार्ता, इंडोनेशिया के जकार्ता में आसियान देशों का मुख्यालय स्थित है। ये भी आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ में हम लोग आगे चलते हैं, जिसमें कि हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि आसियान देशों के सदस्य देश जो कि मैंने आपको बताया है दस इसमें इसके मेंबर कंट्रीज हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता रहा हूँ जो कि एसएससी और कई एग्जामों में पूछा गया है, बहुत कम बच्चे इसका आंसर कर पाते हैं। वो क्वेश्चन ये है कि जब ये आसियान देशों की स्थापना हुई थी उस समय इसके जो फाउंडर मेंबर्स थे वो कितने थे? तो इसके फाउंडिंग मेंबर्स की बात करी जाए तो इसके पाँच फाउंडिंग मेंबर्स थे। कितने थे? आंसर हो जाएगा इसके पाँच फाउंडिंग मेंबर्स थे। अगर आपसे पूछा जाए इसके टोटल मेंबर्स कितने हैं तो आंसर होगा टेन, और अगर पूछा जाए सिर्फ इसके फाउंडिंग मेंबर्स के बारे में तो वो आंसर हो जाएगा फाइव। इसके फाउंडिंग मेंबर्स में कौन-कौन से देश हैं आप देख सकते हो जो कि फाउंडिंग मेंबर्स हैं, one two three four five. Thailand हो गया, फिलीपींस हो गया, मलेशिया हो गया, सिंगापुर हो गया, इंडोनेशिया, ये इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं। और अलग से जो पांच देशों ने इसको ज्वाइन किया है उनका भी आप नाम यहाँ पर देख सकते हैं। ईयर के साथ में ब्रुनेई हो गया, वियतनाम हो गया, लाओ पीडीआर हो गया, म्यांमार हो गया, कंबोडिया, ये वो देश है जिन्होंने इसको अलग से ज्वाइन किया है। इसके अलावा कुछ इसके ऑब्जर्वर देश भी होते हैं, वो एग्जाम में नहीं पूछा जाता है। तो दोस्तों I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप लोग हमारा मंथली PDF परचेज़ करना चाहते हैं, किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं, आपको जनवरी से लेकर पूरा नवंबर तक का Current Affairs पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर अभी हमारा जनवरी से लेकर अक्टूबर तक के Monthly Current Affairs का PDF वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक अवेलेबल है, वहाँ से जाकर आप इसको परचेज़ कर सकते हैं।
आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। november 2020 में किस देश के क्रिकेट बोर्ड में पहली बार एक महिला निदेशक विमेन डायरेक्टर को अपॉइंट किया है? तो आंसर हो जाएगा पाकिस्तान। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि पाकिस्तान पहला ऐसा देश बना है जिसने कि अपने क्रिकेट बोर्ड में पहली बार एक विमेन डायरेक्टर को अपॉइंट किया है। एक्चुअल में पाकिस्तान में अभी एक रूल चेंज हुआ है, वहाँ पर ए, एक संविधान के तहत जो चार इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को एक की टीम में एक महिला का होना कंपलसरी कर दिया गया है, जिसके चलते मानव संसाधन कार्यकारी जिनका नाम है आलिया जफर, आलिया जफर को पीसीबी के चार डायरेक्टर्स की लिस्ट में शामिल कर दिया गया है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में फाइनेंस मिनिस्ट्री वित्त मंत्रालय ने सभी बैंक खातों को किस तारीख तक आधार कार्ड से जोड़ने का निर्देश दे दिया है? तो इससे पहले हमने पढ़ा था कि हमें अपना जो बैंक अकाउंट है उसको अपने पैन कार्ड से जोड़ना है। ये वाला क्वेश्चन हम लोग बहुत समय तक करते रहे। अभी सरकार की तरफ से एक नई गाइडलाइंस आई है जिसके अनुसार आप प्रत्येक बैंक अकाउंट को उसके आधार कार्ड से भी लिंक करवाना कंपलसरी कर दिया गया है और इसके लिए जो डेडलाइन है वो दी गई है इकतीस अप्रैल सॉरी इकतीस मार्च 2021। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा 31 मार्च 2021 तक जितने भी बैंक अकाउंट हैं उनको आधार कार्ड से लिंक करने का डेडलाइन दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा november 2020 में किस यूनिवर्सिटी में स्वामी विवेकानंद जी की 11.5 फीट का जो मूर्ति है उसका अनावरण किया जाएगा? तो आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जेएनयू। जेएनयू दिल्ली में हाल ही में जेएनयू दिल्ली में स्वामी विवेकानंद जी की 11.5 फीट ऊंची एक प्रतिमा का अनावरण वर्चुअली प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ज़्यादा इसका न्यूज़ भी चल रहा था। इसमें आप देख सकते हैं ये जो मूर्ति है ये तीन फीट की ऊंचाई पर स्थापित करी गई है। इससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा चर्चा का विषय ये चल रहा था कि जेएनयू के अंदर में जो नेहरू जी की मूर्ति है उससे तीन फीट ऊंची विवेकानंद जी की फ़ोटो लगाई जा रही है, मूर्ति स्थापित करी जा रही है, तो जिसको लेकर सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन भी हो रहा था। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसकी जो हाइट है ये तीन फीट से ज़्यादा का ये इसका बेसमेंट ही बना है। इस प्रकार से ये जवाहरलाल नेहरू की मूर्ति से भी ऊपर हो जाती है। तो इसको हाल ही में जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में स्थापित किया गया है। इसके बाद में अगला प्रश्न बना है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने नवंबर 2020 में, नवंबर 2020 से मार्च 2021 तक प्रदेश में 50 लाख युवाओं को सेवा योजित यानी कि एम्प्लॉयड यानी कि उनको नौकरी देने के लिए किस अभियान की शुरुआत करी है? तो हाल ही में यूपी में दीपावली के बाद से, दीपावली के बाद से एक अभियान चलाया जाएगा जो कि मार्च 2021 तक चलेगा, जिसके तहत 50 लाख से भी ज़्यादा युवाओं को इसमें नौकरी प्रदान करी जाएगी। इस प्रोग्राम का नाम रखा जाएगा मिशन रोजगार। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि मिशन रोजगार के द्वारा, मिशन रोजगार, मिशन रोजगार, तो मिशन रोजगार के द्वारा 50 लाख से ज़्यादा युवाओं को मिशन रोजगार के द्वारा उत्तर प्रदेश में मार्च 2000, नवंबर 2020 से मार्च 2021 तक के लिए यहाँ पर इस युवाओं को जॉब प्रोवाइड किया जाएगा। इसकी शुरुआत अभी हाल ही में जो दीपावली है उसके बाद से इसकी शुरुआत कर दी जाएगी। अगला प्रश्न है कि विश्व निमोनिया दिवस, वर्ल्ड निमोनिया डे, हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रत्येक वर्ष option number B right answer हो जाएगा 12 नवंबर को वर्ल्ड निमोनिया डे मनाया जाता है। तो इसमें आप इसका फोटो देख सकते हैं, लिखा है नवंबर ट्वेल्थ, हर साल 12 नवंबर को निमोनिया दिवस मनाया जाता है। छोटे बच्चों में ये रोग बहुत होता है जिसमें कि सर्दी के साथ में फेफड़ों में पानी आ जाता है और सांस लेने में दिक्कत होती है, बुखार आता है, ये इसके लक्षण हैं। और छोटे बच्चों में ये बहुत देखा गया है, इस वजह से इसको, इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए हर साल नवंबर 12 को विश्व स्तर पर निमोनिया डे मनाया जाता है। आज के Current Affairs का अगला शानदार क्वेश्चन बना है, किस देश ने नवंबर 2020 में दुनिया का पहला सिक्स जनरेशन यानी कि सिक्स जी एक्सपेरिमेंटल सैटेलाइट अंतरिक्ष में भेजा है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चाइना, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या है कि अभी तक जो टेक्नोलॉजीज हम लोग यूज़ कर रहे हैं, फोर जी यूज़ कर रहे हैं, काफ़ी देश हैं जो कि फाइव जी पर काम कर रहे हैं या सोच रहे हैं उसके बारे में। हालांकि फाइव जी भी अभी उतने अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया है। दुनिया का पहला देश बना है चाइना, जिसने हाल ही में एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर अपना सिक्स जनरेशन सैटेलाइट जो है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, उसको हाल ही में लॉन्च कर दिया है। जैसा कि आप इसका फोटो भी देख सकते हैं, ये एक एक्सपेरिमेंटल सैटेलाइट है और ऐसा माना जाता है कि 5G के कंपैरिजन में 100 गुना ज़्यादा स्पीड से हमें इसमें इंटरनेट मिल पाएगा। तो चाइ-, चाइना दुनिया का पहला ऐसा देश बना है जिसने सिक्स जी सैटेलाइट को हाल ही में लॉन्च किया है। चाइना की कैपिटल जो है वो है बीजिंग, मुद्रा का नाम है रेन मिनबी और प्रेसिडेंट का नाम है सी जिनपिंग, आपको पता होना चाहिए।
Current affairs का अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में टेबल टेनिस का एक वर्ल्ड चैंपियनशिप हुआ है। क्वेश्चन बनेगा I T T F I T T F international table tennis federation I T T F international table tennis federation महिला विश्व कप टेबल टेनिस खिताब किस खिलाड़ी ने जीत लिया है? तो आंसर हो जाएगा दुनिया की सबसे नंबर वन पर प्लेयर जो टेनिस के खिलाड़ी, जो टेबल टेनिस के क्षेत्र में है, जिनका नाम है चेन मेंग। हाल ही में चेन मेंग ने इस प्रतियोगिता को जीत लिया है। महिला विश्व कप टेबल टेनिस का जो खिताब है वर्ष 2020 का, इसको चेन मेंग ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें चेन मेंग का फोटो देख सकते हैं जो कि दुनिया में नंबर वन रैंकिंग के साथ में खेलती हैं, पहली इनकी रैंकिंग है। इसको हाल ही में चेन मेंग के द्वारा जीत लिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें ये जो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंटरनेशनल लेवल पर टेबल टेनिस के इवेंट को ऑर्गेनाइज कराता है, आई डबल टी एफ, इसके बारे में जानते हैं। इसके अध्यक्ष का नाम है थॉमस वी कार्ट। इसका जो हेडक्वार्टर है ये लॉजेन स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसकी स्थापना 1926 में करी गई थी। 13 नवंबर के Current Affairs के अगले शानदार प्रश्न में हम लोग डिस्कस करेंगे कि वर्ष 2020 के टाटा लिटरेचर लाइव के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड। इंडिया में बहुत ज़्यादा प्यार मिला है रस्किन बॉन्ड को, उनकी कविताओं को। ऐसा लगता है उनके जो लिटरेचर है उसमें भारत के प्रति उनका प्यार, प्रकृति के प्रति, नेचर के प्रति उनका प्यार साफ-साफ दिखता है। और इसी सब चीज़ों को देखते हुए Tata literature live life time achievement award 2020 जो है ये रस्किन बॉन्ड को प्रदान किया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि रस्किन बॉन्ड को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इसमें आप देख सकते हैं, सब कुछ लिखा भी है। टाटा लिटरेचर लाइव अवार्ड जो है ये रस्किन बॉन्ड को इसमें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जाएगा। एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के द्वारा ये अवार्ड उन्हें प्रदान किया जाएगा, ये सम्मान उनको दिया जाएगा। रस्किन बॉन्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज की डेट में हमने जितने भी क्वेश्चंस पढ़े हैं, यानी कि 13 नवंबर 2020 के Current Affairs के जितने भी क्वेश्चंस हैं उसका एक बार फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं सो that हमें परमानेंटली ये क्वेश्चंस याद हो जाएं। पहला क्वेश्चन हमने किया था कि किस देश के क्रिकेट बोर्ड ने पहली बार एक वीमेन डायरेक्टर को अपॉइंट किया है, तो पाकिस्तान इसका राइट आंसर हो गया था। अगला क्वेश्चन है कि फाइनेंस मंत्रालय ने, मिनिस्ट्री ने बैंक अकाउंट को आधार कार्ड से जोड़ने की डेडलाइन रखी 31 मार्च 2021।
फिर स्वामी विवेकानंद जी की लगभग 11.5 फीट ऊंची जो प्रतिमा है इसको स्थापित किया जाएगा जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में। इसके बाद में है कि 50 लाख युवाओं को रोजगार देने के लिए उत्तर प्रदेश में मिशन रोजगार नाम से एक योजना की शुरुआत करी गई है। विश्व निमोनिया दिवस किस दिन मनाते हैं? तो 12 नवंबर को मनाया जाता है। आसियान भारत शिखर सम्मेलन की सह अध्यक्षता भारत के साथ साथ कौन सा देश कर रहा है? तो वियतनाम इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में है हैशटैग लोकल फॉर दिवाली नाम से अभियान को कपड़ा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। इसके बाद में दुनिया का पहला सिक्स जनरेशन एक्सपेरिमेंटल जो सैटेलाइट है ये कहाँ पर भेजा गया है? तो ये चाइना देश ने इसको लॉन्च किया है। आईटीटीएफ के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया ये जो विश्व कप है टेबल टेनिस का, इसको चेन मेंग ने जीत लिया है। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि हाल ही में हुरून इंडिया की एक रिपोर्ट के अनुसार देश के अंदर दानदाताओं की जो लिस्ट है उसमें पहले स्थान पर किसको रखा गया है? तो 13 नवंबर 2020 के Current Affairs आई होप आप सभी को तैयार हो गए होंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर करके प्यार देना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.